हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग जैन आचार नीति के अंतर्गत अनुव्रत और महाव्रत पर प्रकाश डालेंगे। जैन दर्शन अत्यंत प्राचीन दर्शन है। भारतीय दर्शन का यह एक नास्तिक संप्रदाय है। जैन दार्शनिकों ने बौद्ध दर्शन के समान आचार नीति को महत्वपूर्ण स्थान दिया है। जैन धर्म की मान्यता के अनुसार 24 तीर्थंकर समय समय पर संसार चक्र में फंसे जीवों के कल्याण के लिए उपदेश देने इस धरती पर आते हैं। लगभग छठी शताब्दी ईसा पूर्व में अंतिम तीर्थंकर भगवान महावीर के द्वारा जैन दर्शन का पुनरावरण हुआ। इसमें वेद की प्रामाणिकता को कर्मकांड की अधिकता और जड़ता के कारण मिथ्या बताया गया है। इसी कारण इसे नास्तिक के संप्रदाय में रखा जाता है। हम क्रम में बताते चले, नास्तिक उन्हें कहते हैं जो वेदों की प्रामाणिकता को अस्वीकार करते हैं। जैन के अनुसार जीव और कर्मों का यह संबंध अनादिकाल से है। जब जीव इन कर्मों को अपनी आत्मा से संपूर्ण रूप से मुक्त कर देता है तो वह स्वयं भगवान बन जाता है, लेकिन इसके लिए उसे सम्यक पुरुषार्थ करना पड़ता है। यह जैन धर्म की मौलिक मान्यता है। जैन जैन धर्म में जैन शब्द का अगर हम आकलन करें तो जैन शब्द जी धातु से बना है। जी का अर्थ होता है जीतना। इस प्रकार जीन, जैन का मतलब हुआ जिन्होंने जीत लिया है। अब है कि किस चीज़ को जीत लिया है, तो जिन्होंने अपने मन पर विजय प्राप्त कर लिया है, जिन्होंने अपनी इच्छाओं को जीत लिया है। इस तरह से विजेता वही है जो व्यक्ति अपनी इच्छाओं को, अपनी कामनाओं को और अपने मन पर विजय प्राप्त कर हमेशा के लिए संसार के आवागमन से मुक्त हो गया है। जैन दर्शन में आवागमन से मुक्ति के लिए नए कर्मों को रोकने और पुराने कर्मों को नष्ट करने पर बल दिया गया है। इसी संदर्भ में जैन आचार नीति में त्रिरत्न की चर्चा की गई है। त्रिरत्न के अंतर्गत सही श्रद्धा, सही ज्ञान तथा सही चरित्र आते हैं। इस सही चरित्र का निर्माण पांच तरह के कार्यों के क्रियान्वयन से ही संभव है। वे पांच कार्य हैं: अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य तथा अपरिग्रह।
जैन दर्शन में यही पांच कार्य महाव्रत कहे गए हैं। नैतिक जीवन यापन करने के लिए जैन दर्शन में अनुव्रत और महाव्रत के नियम बताए गए हैं। तो इस तरह से जैन दर्शन के अंतर्गत अनुव्रत और महाव्रत नैतिकता के स्वरूप को परिभाषित करता है। अब हम नैतिक, नैतिकता के संदर्भ में पंच महाव्रत की विवेचना करते हैं तो अनुव्रत और महाव्रत का शाब्दिक अर्थ स्पष्ट करते चले। अनुव्रत का अर्थ है लघुव्रत। अनु, जैसा कि शब्द से ही स्पष्ट हो रहा है, अनु का तात्पर्य होता है छोटा, यानी लघु व्रत, और महाव्रत यानी जो बड़ा हो, जो विशाल हो। जैन धर्म के अनुसार श्रावक अनुव्रतों का पालन करते हैं, महाव्रत साधुओं के लिए बताया गया है। यही कारण है कि अनुव्रत और महाव्रत में मौलिक अंतर है, अन्यथा दोनों में, अन्यथा दोनों समान ही हैं। जो साधुओं के लिए है वो महाव्रत है, और जो गृहस्थों के लिए है, जो श्रावकों के लिए है, वो अनुव्रत है। अनुव्रत और महाव्रत दोनों ही नैतिकता का मानदंड है और उनका आधार है संयम। संयम यहाँ पर दो प्रकार का हो जाता है, आत्म, आत्माभिमुखी और समाज उन्मुखी। अपनी इंद्रियों पर संयम करना आत्म अभिमुखी कार्य है और वह नैतिक है, इसीलिए इसे अनुव्रत कहें, कहा गया है। और साधुओं के लिए वो आत्मनियंत्रण समाज के लिए है, तो वो समाजा समाज उन्मुखी हो जाता है और समाज उन्मुखी होने के कारण उसे महाव्रत की संज्ञा दी गई है। महाव्रत और अनुव्रत दोनों में संयम की आवश्यकता है और दोनों के नियम नैतिक हैं। बस दोनों में दोनों में आधारभूत अंतर इतना ही है कि एक शिथिल है और एक स्थूल है, और ये पंच महाव्रत के ही पांचों व्रतों का रूप है। और इसे इसकी शिथिलता और स्थूलता में समझ, समझेंगे तो हम उदाहरण स्वरूप इसका विश्लेषण करते हैं। जैसे अहिंसा को लिया जाए, अहिंसा व्रत को गृहस्थों के लिए थोड़ा शिथिल कर दिया जाता है। यहाँ ये कहा गया है कि अहिंसा का उग्र रूप पालन करने पर अगर कोई गृहस्थी कृषि कार्य करेगा तो वो सुचारू रूप से संभव नहीं हो पाएगा। इस कार्य के, इस कार्य में कृषकों को, मतलब कृषि कार्य में कृषकों को अनेक प्रकार के कीटनाशकों का प्रयोग करना पड़ता है।
इसीलिए उनमें अहिंसा के संदर्भ में थोड़ी शिथिलता दी गई है। उसी उसी तरह अगर अहिंसा को स्थूल अर्थ में समझे, महाव्रतियों के लिए समझे, तो उन लोगों के लिए अहिंसा का तात्पर्य है कि उस स्थान का भी त्याग कर देना जहाँ पे अहिंसा हो रहा हो। आगे हम संदर्भ में चले तो सत्य की बात करें तो सत्य के संदर्भ में यहाँ अनुव्रत और महाव्रतियों के लिए थोड़ा अंतर दिया गया है। अगर अनुव्रतधारी हैं तो वो सत्य भाषण करें, परंतु किसी विशेष परिस्थिति में, जैसे अगर सत्य बोलने से किसी का नुकसान हो रहा हो, किसी जीव की हत्या हो रही हो, तो वहाँ सत्य बोलने से बचना चाहिए। उसी प्रकार अगर हम महाव्रत के संदर्भ में सत्य सत्यव्रत को देखें, सत्य रूपी नैतिक चरित्र को देखें, तो महाव्रतियों के लिए सत्य का अनुमोदन, सत्य का पालन अवश्यंभावी है, चाहे उनके प्राण संकट में भी क्यों ना हो। अगर ब्रह्मचर्य की बात करें हम तो अनुव्रत के अंतर्गत अनुव्रत के अंतर्गत जैन जैन नियम के धारकों को अपने गृहस्थ जीवन में सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए ब्रह्मचर्य का निषेध बताया गया है। परंतु अगर महाव्रतधारियों के लिए हम ब्रह्मचर्य का संदर्भ देखें तो महाव्रतधारियों को प्रत्येक कामनाओं का त्याग करने को कहा गया है। तात्पर्य यह है कि ब्रह्मचर्य बहुत ही स्थूल रूप में अनुव्रत महाव्रतधारियों के लिए अपरिहार्य है, उनको मानना बहुत आवश्यक है। अपरिग्रह की बात करें तो अपरिग्रह के संदर्भ में अनुव्रतधारी अपने जीवन उपयोगी वस्तुओं का संग्रह कर सकते हैं और यहाँ तक भी छूट दी गई है कि किसी धनी व्यक्ति से, संपन्न व्यक्ति से वो धन का परिग्रह कर गरीबों में बांट सकते हैं। यहाँ उनके कार्य को अनैतिक नहीं माना गया है। जबकि महा महाव्रतधारियों में अप्र अपरिग्रह का सिद्धांत ये कहता है कि उन्हें मन से भी किसी भी चीज़ का संग्रह नहीं करना चाहिए। विशेष इस संदर्भ में समाप्त करते हुए मैं यही समझाना चाहूँगी कि अनुव्रत और महाव्रत पंचव्रत की ही दो शाखाएँ हैं जो कि स्थूल और शिथिल रूप में जैन समाज या संपूर्ण समाज के सामने प्रस्तुत किए गए हैं। अपनी सुविधा अनुसार जैन व्रतधारी साधु संत इसका अनुमोदन करते हैं और समाज में नैतिकता का प्रचार प्रसार करते हैं। इस विषय से संबंधित अगर कुछ भी प्रश्न आपके मन में हो तो आप इसके कमेंट्स में जाकर प्रश्न करें, मैं उसका यथोचित उत्तर देने का प्रयास करूँगी। धन्यवाद।